Hi everyone, welcome back to our channel AVI CYBER TECH. आज का जो टॉपिक है हमारा वो ये है प्रधानमंत्री Janani Suraksha Yojana. प्रधानमंत्री Janani Suraksha Yojana kya hai और कौन-कौन लोग इसके लिए एलिजिबल हैं, आइए देख लेते हैं कौन-कौन लोग एलिजिबल है और क्या है ये जननी सुरक्षा योजना जो है। ये साफ साफ लिखा है आप कैसे अप्लाई करें और क्या होता है इसके बारे में ये बता रखा है। केंद्र सरकार की बड़ी योजनाओं में से एक है Janani Suraksha Yojana. इस योजना के तहत देश की जो गर्भवती महिलाएँ होती हैं उनको आर्थिक सहायता दी जाती है और इसका जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होता है उसके बारे में हम आपको बताएँगे कैसे होता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा इस योजना की शुरुआत की गई थी। इस योजना के तहत गरीब गर्भवती महिलाओं को डिलीवरी के समय आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है। यह ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं को चौदह सौ रुपये और शहरी क्षेत्र की महिलाओं को हजार रुपये की सहायता मिलती है। देखिए इसमें योजना का जो नाम था वो ये है, प्रधानमंत्री द्वारा चालू की गई है। उद्देश्य गर्भवती महिलाओं को आर्थिक सहायता प्रदान करना है। जो लाभार्थी होती हैं सिर्फ गरीब महिलाएँ होती हैं। फॉर्म ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों भरा जाता है, पर किस तरीके से भरा जाता है ये हम बताते हैं आपको। जो ये योजना है ये राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत जननी सुरक्षा के तहत गरीब महिलाओं को गर्भावस्था के दौरान मुफ्त सुविधाएँ दी जाती हैं। इससे वो अपने बच्चों का ध्यान रख पा रही हैं। इस योजना में अंतर्गत गर्भवती महिलाएँ किसी सरकार हॉस्पिटल या प्राइवेट हॉस्पिटल में अपना प्रसव कराती हैं तो सरकार की तरफ से उनके खाते में जननी सुरक्षा योजना के अंतर्गत आर्थिक सहायता दी जाती है। ठीक है, प्रधानमंत्री जननी सुरक्षा का जो उद्देश्य है वो यही है कि गरीब जाति के जो लोग, गरीब रेखा से, से नीचे के जो लोग हैं उनको गर्भावस्था के स्वास्थ्य से संबंधित सुविधाओं का लाभ मिल सके, किसी भी तरह का उन्हें समस्या का सामना ना करना पड़े जब वो गर्भवती रहती है, या फिर आर्थिक, आर्थिक तंगी के कारण कोई दिक्कत ना आए। क्योंकि कई जो होती हैं माताएँ मृत्यु दर और बच्चों के मृत्यु दर को दोनों को कम किया जाता है। कई बार क्या होता है कि जैसे गरीब महिलाएँ जो होती हैं इनके पास पैसे वगैरह नहीं होते हैं तो वो क्या होता है कि अगर टाइम पे दवाई वगैरह नहीं करा पाती तो उसमें बच्चे और माँ दोनों को खतरा हो जाता है। इसकी जो राशि है वो चौदह सौ रुपये ग्रामीण महिला की है, शहरी क्षेत्र में हज़ार रुपये है। घरेलू प्रसव हेतु दी जाने वाली राशि पाँच सौ है और पाँच सौ, मतलब घर पे अगर जब होंगे बच्चे तो पाँच पाँच सौ मिलेंगे, हॉस्पिटल में आपको जो होंगे वो तो चौदह सौ रुपये मिलेंगे। ठीक है, इसके लिए जो गर्भवती महिला की उम्र उन्नीस साल से अधिक होनी चाहिए। ये दो बच्चों तक ही दिया जाता है, दो बच्चों से ज़्यादा होने पर आपको ये लाभ नहीं मिलेगा। मतलब दो बच्चे पहले और दूसरे बच्चे पे ही ये पैसे मिलेंगे आपको, इससे ज़्यादा बच्चे होने पर गवर्नमेंट आपको पैसा नहीं देगी, क्योंकि गवर्नमेंट की जो स्कीम है हम दो और हमारे दो तक ही है।
इस योजना में सरकारी और निजी सरकारी हॉस्पिटल कहीं भी पंजीकरण करवा सकते हैं। प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों हॉस्पिटलों के थ्रू मिलता है ये, ठीक है। इसमें जो कागज लगते हैं वो देख लेते हैं हम। Aadhaar card, BPL ration card, निवास प्रमाण पत्र, जननी सुरक्षा कार्ड, सरकारी अस्पताल द्वारा जारी delivery certificate, bank passbook, passport size photo, mobile number. सरकारी अस्पताल द्वारा जारी डिलीवरी सर्टिफिकेट या प्राइवेट हॉस्पिटल द्वारा जो डिस्चार्ज समरी होती है वही लगता है इसके अंदर। इसका जो होता है ये कहाँ पर मिलेगा इसका एप्लीकेशन फॉर्म्स वगैरह, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। मैं आपको फॉर्म डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। ये है जननी सुरक्षा योजना का लाभ प्रदान हेतु पत्र। पर ये जो फॉर्म है ये भर करके आपको जो है ये आपको जो आशा आंगनबाड़ी वर्कर होते हैं उन्हीं को देना होता है ये फॉर्म, ठीक है। यहाँ पे देखिए, सबसे पहले सुरक्षा योजना एप्लीकेशन फॉर्म पीडीएफ डाउनलोड कर ले। इस फॉर्म को डाउनलोड करने के बाद दस्तावेज लगा करके फॉर्म को आंगनबाड़ी या महिलाएं स्वास्थ्य केंद्र में जमा करा दे, ठीक है। जमा करा दें। जमा कराने के बाद क्या होता है, जो आपका अकाउंट में है वो पैसा कुछ दिनों में आ जाता है। तो इसी तरीके से और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।